ये हाथ नहीं फांसी का फंदा है। ये हाथ को देखा तो
खतरों से खेलने का शौक छूट गया ठाकुर साहब।
आज तेरी बसंती की इज्जत का सवाल।
पाएगा मजा खेला।
दोस्तों, ये फिल्म शोले के unknown facts का part-2 है। इसके पहले मैंने इसका part-1 ऑलरेडी चैनल पर अपलोड किया हुआ है। अगर आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसकी लिंक यहाँ पर ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में दे दूंगा। तो आप पहले इसके part-1 को देख लीजिए और इसका part-2 हम वहीं से शुरू करने वाले हैं जहां पर इसका part-1 खत्म हुआ था। तो part-1 में हमने देखा था कि फिल्म शोले के अंदर कैसे hema malini, संजीव कुमार, dharmendra और amitabh bachchan को फिल्म के लिए कास्ट किया गया था। और अब इन सब की कास्टिंग के बाद फिल्म के अंदर बारी थी फिल्म के सबसे दमदार रोल गब्बर सिंह की कास्टिंग के लिए। और सबसे पहले फिल्म शोले के अंदर गब्बर सिंह के रोल के लिए रमेश सिप्पी की पहली पसंद थे डैनी डेंगजोंगपा, और डैनी को ही फिल्म शोले के अंदर सबसे पहले गब्बर के रोल के लिए साइन किया गया था। और डैनी ने भी उस टाइम पर यह रोल प्ले करने के लिए हाँ बोल दिया था और उस टाइम पर डैनी के साथ फिल्म के कुछ फोटोग्राफ्स भी शूट किए गए थे। लेकिन आगे चलकर फिल्म शोले की शूटिंग डेट्स उनकी सन 1975 में आने वाली फिरोज खान के साथ फिल्म धर्मात्मा के साथ क्लैश करने लगी थी, जिसको वो पहले ही ऑलरेडी साइन कर चुके थे और डैनी के ना चाहते हुए भी उन्हें फिल्म शोले को छोड़ना पड़ा था। डैनी के फिल्म से बाहर हो जाने के बाद जावेद अख्तर ने रमेश सिप्पी को फिल्म के अंदर गब्बर सिंह के रोल के लिए अमजद खान का नाम रिकमेंड किया था, जो कि उस टाइम पर कोई बड़े कलाकार तो नहीं थे, लेकिन जावेद अख्तर ने अमजद खान की परफॉर्मेंस उनके एक प्ले के दौरान देखी थी, जिससे जावेद अख्तर काफ़ी इंप्रेस हुए थे। और अमजद खान ने फिल्म शोले में काम करने के पहले कई फिल्मों के अंदर बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट भी काम किया हुआ था, लेकिन उस टाइम तक अमजद खान की Bollywood में कोई पहचान नहीं थी। और जब अमजद खान को इतनी बड़ी स्टार कास्ट के बीच में गब्बर सिंह का रोल ऑफर हुआ तो ये उनके लिए काफ़ी बड़ी बात थी। और अमजद खान को समझ में आ गया था कि अगर इतनी बड़ी फिल्म के अंदर उन्हें गब्बर सिंह का रोल मिल जाता है तो यहाँ से उनका कैरियर पूरी तरह से बदल जाएगा। और रमेश सिप्पी ने अमजद खान को फिल्म के ऑडिशन के लिए उन्हें बेंगलोर बुला लिया। और जब अमजद खान फिल्म का ऑडिशन देने के लिए बेंगलोर जाने वाले थे, उसके लगभग एक महीने पहले ही उनके बड़े बेटे सदाब खान का जन्म हुआ था, इसलिए उनकी वाइफ को अमजद खान की उस टाइम पर काफ़ी ज़रूरत थी। लेकिन अमजद खान के कैरियर के लिए ये रोल बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला था, इसलिए वो तुरंत फ्लाइट से बेंगलोर जाने के लिए एयरपोर्ट की तरफ रवाना हो गए। और एयरपोर्ट पर जैसे ही प्लेन बेंगलोर जाने के लिए रेडी हुआ तो प्लेन के अंदर कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आने की वजह से उनकी फ़्लाइट मुंबई में ही 5 घंटे लेट हो गई। और फ्लाइट में उस टाइम पर जाने वाले बहुत सारे पैसेंजर्स ने तो टेक्निकल प्रॉब्लम को देखते हुए अपना बेंगलोर जाना ही कैंसिल कर दिया था। लेकिन अमजद खान लगभग 5 घंटे एयरपोर्ट पर बैठकर ही फ्लाइट के ठीक होने का इंतजार करते रहे और जब उनकी फ़्लाइट ठीक हो गई तब जाकर वो बेंगलोर पहुंचे। और फ्लाइट के अंदर जाते टाइम पर भी अमजद खान के दिमाग में केवल एक ही बात चल रही थी कि अगर वो फिल्म का ऑडिशन देने के लिए लेट हो गए तो ये रोल डैनी को मिल जाएगा। और अमजद खान के बेंगलोर फिल्म के सेट पर पहुंचते ही रमेश सिप्पी और सलीम जावेद के द्वारा फिल्म के अंदर गब्बर सिंह के रोल के लिए उन्हें एक आर्मी की ड्रेस दी गई।
जो कि उस टाइम पर एकदम नई थी, क्योंकि इसके पहले बॉलीवुड की जितनी भी फिल्मों के अंदर डाकुओं को दिखाया जाता था तो उसमें उनको एक धोती कुर्ता पहनाकर माथे पर एक बड़ा सा टीका लगाकर पहाड़ियों के बीच में काली माता की पूजा करते हुए दिखाया जाता था। लेकिन फिल्म शोले के अंदर डाकू गब्बर सिंह के रोल के लिए ऐसा कुछ भी नहीं था और गब्बर सिंह के लुक के लिए आर्मी की ये ड्रेस मुंबई के एक चोर बाजार से लाई गई थी। और स्टार्टिंग में जैसे ही अमजद खान ने फिल्म के अंदर अपने डायलॉग्स बोलना स्टार्ट किए तो उस टाइम पर वो काफ़ी नर्वस फील कर रहे थे और उनकी आवाज़ उस टाइम पर सही से नहीं निकल रही थी। और पहले ही दिन एक ही सीन के लिए लगभग 40 टेक देने के बाद भी उनका टेक सही से सूट नहीं हो पाया। और बाद में रमेश सिप्पी और कैमरामैन द्वारका दिवेचा ने अमजद खान को बोला कि वो फिल्म के सेट पर अपनी गब्बर सिंह वाली ड्रेस पहनकर ही फिल्म के सेट पर रहें, जिससे कि उनको गब्बर सिंह का कैरेक्टर फील करने में काफ़ी मदद मिलेगी। अमजद खान उस टाइम पर ड्रिंक नहीं करते थे और अपनी इस टेंशन के चलते हुए उन्होंने उस रात फिल्म के सेट पर एक के बाद एक बहुत सारी चाय पिए जा रहे थे और उस रात वो टेंशन के चलते ठीक से सो भी नहीं पाए थे। लेकिन धीरे धीरे वो गब्बर सिंह के कैरेक्टर को समझने लगे थे और दूसरे दिन जैसे ही उनका शॉट होने वाला था तो अमजद खान ने अपने पहले ही टेक में एकदम परफेक्ट शॉट दे दिया और ये रमेश सिप्पी को काफ़ी पसंद आया। और बाद में अपने किरदार को और अच्छे से डेवलप करने के लिए अमजद खान ने उस टाइम पर जया भादुड़ी के पिता तरुण कुमार भादुड़ी के द्वारा लिखी गई एक बुक अभिशाप्त चंबल को भी पढ़ा था, जिसमें चंबल के डाकुओं के बारे में काफ़ी डिटेल से बताया गया था। और इस तरह फिल्म शोले में अमजद खान गब्बर सिंह के रोल के लिए फाइनल हो गए। सलीम जावेद ने फिल्म शोले के अंदर गब्बर सिंह का जो नाम रखा था, एक्चुअली उसी नाम का एक डाकू पहले चंबल के बीहड़ों में हुआ करता था, जो कि उस टाइम पर काफ़ी बर्बर तरीके से पुलिस वालों के नाक और कान काटकर उन्हें वापस घर भेज दिया करता था। इसके अलावा फिल्म के अंदर जो जय और वीरू का नाम था वो भी सलीम खान ने अपने कॉलेज टाइम के दोस्तों वीरेंद्र सिंह व्यास और जय सिंह राव के नाम से मिलता जुलता ही रखा था, जो कि उस टाइम पर उनके कॉलेज में बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे। इसी तरह ठाकुर बलदेव सिंह का नाम सलीम खान ने अपनी वाइफ सलमा खान के पिता बलदेव सिंह चरक के नाम से ही इंस्पायर्ड होकर रखा था। इसके अलावा फिल्म के अंदर सूरमा भोपाली नाम का किरदार जावेद अख्तर ने, जो कि भोपाल से बिलोंग करते हैं, उन्होंने उस टाइम पर भोपाल के ही एक आदमी सूरमा को देखकर ही फिल्म के अंदर रखा था। और सूरमा भोपाली के जो डायलॉग्स बोलने का एक्सेंट था वो भी पूरा का पूरा भोपाली ही रखा गया था। इसके अलावा फिल्म के अंदर जेलर का किरदार हिटलर और थोड़ी थोड़ी चार्ली चैपलिन के कैरेक्टर से मिलता जुलता रखा गया था। इस तरह से पूरी स्टार कास्ट को फिल्म के लिए फाइनल किया गया था। और फिल्म के लिए रामगढ़ गांव का जो पूरा सेट है वो बेंगलोर शहर से लगभग 50 किलोमीटर दूर रामनगर डिस्ट्रिक्ट के पास में ही बड़ी-बड़ी चट्टानों के बीच में बनाया गया था। उस टाइम पर वहां पर कुछ भी नहीं था, केवल बड़े-बड़े पत्थर, मैदान और कुछ पेड़ बस थे। फिल्म के अंदर रामगढ़ गांव की जो एक एक चीज हमें दिखाई जाती है वो फिल्म के मेकर्स के द्वारा वहीं पर बनाई गई थी। रामगढ़ गांव के एक एक घर से लेकर रामगढ़ गांव का चबूतरा, मंदिर, मस्जिद और पानी की टंकी से लेकर हर एक छोटी से छोटी चीज वहीं पर फिल्म के सेट पर बनाई गई थी।
और फिल्म का सेट हाईवे से काफ़ी अंदर था, इसलिए हाईवे से अंदर गांव तक आने के लिए फिल्म के मेकर्स के द्वारा एक पक्की रोड भी बनाई गई थी, जिससे कि फिल्म के अंदर काम करने वाले कलाकारों और क्रू मेंबर्स को वहां पर आने जाने में कोई दिक्कत ना हो। और इस तरह से पूरी फिल्म का सेट वहां पर कंप्लीट किया गया था। इसके अलावा फिल्म के अंदर केवल जेल वाले सीक्वेंस को शूट करने के लिए मुंबई के राजकमल स्टूडियो में उसका सेट लगाया गया था। रामनगर डिस्ट्रिक्ट के बहुत सारे रियल लोगों को फिल्म के अंदर रामगढ़ गांव की पब्लिक के तौर पर भी दिखाया गया था। और फिल्म शोले के लिए लगाया गया रामगढ़ का ये पूरा सेट अभी भी वहां पर एज इट इज वैसे ही मौजूद है और अब बहुत सारे पर्यटक वहां पर घूमने के लिए भी जाते हैं। और फिल्म की शूटिंग के बाद ये जगह इतनी ज़्यादा पॉपुलर हुई कि आगे चलकर लोग इसको सिप्पी नगर के नाम से भी जानने लगे थे। फिल्म के लिए इतना बड़ा पूरा सेट कंप्लीट हो जाने के बाद फाइनली 2 अक्टूबर सन 1973 से फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हो गई। और फिल्म का सबसे पहला सीन amitabh bachchan और जया भादुड़ी के ऊपर फिल्माया गया था, जब amitabh bachchan जया भादुड़ी को तिजोरी की चाबी वापस करते हैं। और फिल्म का सबसे लास्ट सीन शूट किया गया था जब ठाकुर साहब जय और वीरू से जेल के बाहर मिलते हैं। और इस दौरान पूरी फिल्म को शूट करने में लगभग ढाई साल से भी ज़्यादा का समय लग गया था। और पूरी फिल्म को शूट करने में इतना ज़्यादा समय इसलिए लगा था क्योंकि रमेश सिप्पी फिल्म के हर एक छोटे से छोटे सीन को भी एकदम परफेक्शन के साथ शूट करके फिल्म के अंदर रखना चाहते थे। और इसी वजह से फिल्म की शूटिंग में इतना ज़्यादा समय लगने की वजह से ये फिल्म काफ़ी ओवर बजट हो गई थी। और फिल्म का बजट लगभग एक करोड़ से बढ़कर तीन करोड़ रुपए के आसपास पहुंच गया था। रमेश सिप्पी ने फिल्म के अंदर लगभग पाँच मिनट के गाने ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे को लगभग 21 दिनों में शूट किया था। फिल्म के अंदर amitabh bachchan और जया बच्चन के ऊपर फिल्माए गए दो सीन, जहां पर जया बच्चन लालटेन की लाइट बजाती हैं और amitabh bachchan नीचे बैठकर माउथ ऑर्गन बजाते हैं। इन दो छोटे से सीन को भी एकदम परफेक्ट तरीके से शूट करने में रमेश सिप्पी ने लगभग 20 दिनों का समय लिया था। इसके अलावा फिल्म के सबसे स्टार्टिंग का सीन जहां पर कुछ डाकू ट्रेन का पीछा करते हैं, इस पूरे सीक्वेंस को मुंबई से पूना रेलवे ट्रैक पर पनवेल की लोकेशंस के आसपास शूट किया गया था। और ट्रेन वाले इस पूरे सीक्वेंस को शूट करने में उस टाइम पर लगभग सात हफ्तों का समय लग गया था। इसके अलावा जब गब्बर सिंह ठाकुर साहब की पूरी फैमिली को मार देता है और ठाकुर साहब अपने परिवार को देखने के लिए आते हैं, इस पूरे सीक्वेंस को शूट करने में उस टाइम पर लगभग तेईस दिनों का समय लग गया था। इस सीन के दौरान कई बार आसमान एकदम साफ दिखाई दे रहा था, कई बार आसमान में बादल छा रहे थे और कई बार हवा ठीक से नहीं चल रही थी। इसलिए बाद में आर्मी के एक हेलीकॉप्टर के पंखे के द्वारा वहां पर तेज हवा चलाई जाती है, जिससे कि वहां पर बॉडी के ऊपर डले हुए कफन अपने आप उड़ सकें और वहां पर आसपास डले पत्ते भी उड़ सकें। और इस तरह से एकदम परफेक्ट तरीके से इस सीन को बाद में शूट किया गया था। इसके अलावा फिल्म का एक और सीन जब गब्बर सिंह सचिन को मार देता है, इस सीन को भी शूट करने में लगभग 19 दिनों का समय लग गया था।
एक्चुअली इस सीन में ओरिजिनली पहले गब्बर सिंह सचिन को काफ़ी बर्बर तरीके से मारता हुआ दिखाया जाना था, लेकिन बाद में सेंसर बोर्ड की तरफ से आपत्ति प्रकट करने के बाद इस सीन को फिल्म में से हटा दिया गया था। इसके अलावा ओरिजिनली फिल्म की एंडिंग पहले ऐसी रखी गई थी जहां पर ठाकुर साहब अपने पैरों से कुचल कुचल कर गब्बर सिंह को मार देते हैं, लेकिन जब ये फिल्म रिलीज होने वाली थी उसके लगभग 50 दिन पहले ही 25 जून सन 1975 से भारत के अंदर इमरजेंसी लागू हो गई थी। इस वजह से उस टाइम पर ऐसे सीन जहां पर पुलिस वाला कानून को अपने हाथों में लेकर किसी के इतने बर्बर तरीके से हत्या कर देता है, इस वजह से फिल्म के इस सीन के लिए भी सेंसर बोर्ड की तरफ से आपत्ति प्रकट करने के बाद रमेश सिप्पी ने फिल्म की एंडिंग को चेंज कर दिया था, जहां पर ठाकुर साहब गब्बर सिंह को मारते नहीं हैं, लास्ट में पुलिस आ जाती है और गब्बर सिंह को अरेस्ट कर लेती है। हालांकि फिल्म की ओरिजिनल एंडिंग भी अगर आप देखना चाहें तो वो आज भी यूट्यूब पर अवेलेबल है, जो पूरी फिल्म की लंबाई लगभग 204 मिनट थी और फिल्म की ये ओरिजिनल एंडिंग बाद में डीवीडी में भी रिलीज की गई थी। लेकिन जिस टाइम पर यह फिल्म रिलीज हुई थी उस टाइम पर इसको लगभग एक सौ अंठानवे मिनट की ड्यूरेशन के साथ रिलीज किया गया था, जहां पर फिल्म के ये काफ़ी सारे सीन कट कर दिए गए थे। और उस टाइम पर फिल्म में इतने छोटे से रोल में काम करने के लिए सचिन ने रमेश सिप्पी से कोई भी फीस नहीं ली थी। इस वजह से बाद में फिल्म के पूरा कंप्लीट हो जाने के बाद रमेश सिप्पी ने सचिन को एक रेफ्रिजरेटर गिफ्ट के तौर पर दिया था और फिल्म के हर एक छोटे से छोटे सीन को भी बड़ी बारीकी से शूट किया गया था। इस बात का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि फिल्म के अंदर सांबा के रोल में काम करने वाले मैक मोहन को फिल्म के अंदर अपने छोटे से सीन को शूट करने के लिए लगभग 27 बार बॉम्बे से बेंगलोर आना पड़ा था और पूरी फिल्म को शूट करने में इतना ज़्यादा समय लग गया था कि जब फिल्म का पहला सीन amitabh bachchan और जया बच्चन के ऊपर शूट किया गया था, तब उस टाइम पर जया बच्चन श्वेता बच्चन से प्रेग्नेंट थीं और बाद में सन 1975 में फिल्म के रिलीज होते होते जया बच्चन अभिषेक बच्चन से प्रेग्नेंट हो चुकी थीं। तो इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि फिल्म को शूट करने में कितना ज़्यादा समय लग गया था। फिल्म की शूटिंग के दौरान फिल्म की पूरी कास्ट लगभग बेंगलोर में ही रुकती थी। हालांकि फिल्म के अंदर काम करने वाले कलाकार कई बार तो इतने ज़्यादा थक जाते थे कि वो बेंगलोर होटल में ना जाकर रामगढ़ में ही बने कुछ घरों के अंदर सो जाया करते थे। और amitabh bachchan ने अपने एक इंटरव्यू के दौरान तो बताया था कि dharmendra तो कई बार रामगढ़ के बीच में ही बने एक चबूतरे के ऊपर सो जाया करते थे। फिल्म की शूटिंग इतने दिनों तक चलने के पीछे परफेक्शन के साथ ही साथ कुछ और भी चीज़ें थीं, जैसे कि dharmendra hema malini के साथ शूट होने वाले अपने बहुत सारे सीन्स को बिगाड़ने के लिए कैमरामैन और लाइटमैन को कुछ पैसे दे दिया करते थे, जिससे कि वो सीन सही से एक बार में शूट ना हो सके और उन्हें hema malini के साथ थोड़ी देर और रोमांस करने का मौका मिल सके। इसके अलावा फिल्म के बहुत सारे सीन dharmendra ने रियल में दारू पीकर ही शूट किए थे। जैसे फिल्म के अंदर एक सीन था जहां पर गब्बर सिंह के यहां पर dharmendra को हाथ बांधकर खड़ा किया जाता है और hema malini को उस सीन के दौरान वहां पर एक गाने के ऊपर डांस करना था और इस गाने के खत्म होते ही वहां पर amitabh bachchan इन दोनों को बचाने के लिए आ जाते हैं और dharmendra को बंदूक और वहां पर रखी कुछ गोलियों को लेकर निकलना होता है। dharmendra ने इस सीन के दौरान रियल में ड्रिंक की हुई थी और इस सीन को बहुत अच्छे से शूट करने के लिए यहाँ पर रखी कुछ गोलियां और बंदूकें भी एकदम रियल ही यूज की गई थीं।
लेकिन इस सीन को शूट करते टाइम पर dharmendra का पैर गोलियों से भरे बॉक्स में सही तरीके से नहीं लग रहा था और उनके कई बार पैर मारने के बाद भी गोलियों से भरा वो बॉक्स नहीं खुल रहा था, इसलिए बार बार इस सीन को कई बार शूट किया जा रहा था। और इसी दौरान dharmendra ने अपने हाथ में आई एक असली बंदूक से ऊपर हवा में फायर कर दिया और उनके जस्ट ऊपर ऊंची चट्टान पर amitabh bachchan खड़े हुए थे और dharmendra के द्वारा चलाई गई असली गोली amitabh bachchan के कंधे के एकदम पास से ही होकर निकल गई। हालांकि amitabh bachchan बच गए थे, उनको कोई भी चोट नहीं आई थी, लेकिन क्रू मेंबर्स ने dharmendra के साथ इस सीन को उस दिन शूट करने से मना कर दिया था और बाद में दूसरे दिन जब dharmendra एकदम नॉर्मल थे तब इस सीन को दोबारा से शूट किया गया था। हालांकि फिल्म के अंदर टंकी वाले सीक्वेंस में dharmendra ने असली में दारू पीकर फिल्म के उस सीन में एकदम जान डाल दी थी, जो आज भी देखने में एकदम रियल लगता है। हालांकि dharmendra की ये टंकी वाला सीन और amitabh bachchan जब dharmendra का रिश्ता लेकर बसंती की मौसी के पास जाते हैं, ये दोनों ही सीन कुछ कुछ सलीम जावेद ने अपने रियल लाइफ इंसिडेंट से मिलते जुलते ही फिल्म के अंदर रखे हुए थे। इसके अलावा फिल्म के अंदर बसंती का पीछा जब कुछ डाकू करते हैं तो उनके तांगे दौड़ाने वाले सीन को hema malini की बॉडी डबल reshma pathan के ऊपर शूट किया गया था। reshma pathan भारत की पहली स्टंट वुमेन के तौर पर जानी जाती हैं और फिल्म शोले के अंदर तांगे वाले उस सीन को शूट करते टाइम पर जब बसंती के तांगे का पहिया टूट जाता है, उस दौरान reshma pathan को उस सीन में काफ़ी चोट आ गई थी, लेकिन चोट लगने के बावजूद भी reshma pathan ने उस सीन को काफ़ी अच्छे तरीके से शूट किया था। और reshma pathan ने आगे भी बहुत सारी Bollywood की एक्ट्रेस के लिए उनके बॉडी डबल के तौर पर काम किया था। और आगे चलकर सन 2019 में reshma pathan की बायोग्राफी के ऊपर द शोले गर्ल के नाम से एक फिल्म भी बनाई गई थी। और फिल्म शोले जब पूरी बनकर कंप्लीट हुई तो इसकी लंबाई काफ़ी ज़्यादा हो रही थी। इस वजह से फिल्म के अंदर की एक कव्वाली जिसको सूरमा भोपाली amitabh bachchan और dharmendra के ऊपर फिल्माया गया था, उसको कट कर दिया गया था। इसके अलावा फिल्म के अंदर एक और कॉमेडी सीन था जिसको उस टाइम के कॉमेडियन मारुति राव परब amitabh bachchan और dharmendra के ऊपर फिल्माया गया था, जहां पर मारुति राव का एक ढाबा होता है और amitabh bachchan और dharmendra मिलकर बहुत सारा खाना खा जाते हैं और वहां पर पैसे दिए बिना ही ढाबे के बाहर खड़ी एक पारसी आदमी की मोटरसाइकिल को लेकर भाग जाते हैं। इस पूरे कॉमेडी सीन को फिल्म के अंदर से कट कर दिया गया था और सीधे हमें amitabh bachchan और dharmendra मोटरसाइकिल को ले जाकर दौड़ाते हुए दिखाई देते हैं। और इस सीन में amitabh bachchan और dharmendra जिस पारसी आदमी की मोटरसाइकिल को चुराते हैं उनका रियल नाम है mustaq merchant और पहले mustaq merchant ही हमें फिल्म शोले के अंदर डबल रोल में दिखाई देने वाले थे। हालांकि फिल्म के अंदर उनका बहुत ही छोटा रोल था। पहले वो ट्रेन के ड्राइवर के तौर पर हमें फिल्म के एक एक्शन सीक्वेंस के दौरान दिखाए जाते हैं और दूसरे इसी मोटरसाइकिल को चुराने वाले सीन के दौरान भी वो हमें दिखाई देने वाले थे, लेकिन इस सीन को फिल्म में से कट कर दिया गया था और वो हमें केवल दौड़ते हुए दिखाई देते हैं, उनका चेहरा हमें दोबारा से नहीं दिखाया जाता है। इसके अलावा पहले फिल्म के बहुत ही पॉपुलर गाने महबूबा महबूबा को आशा भोसले गाने वाली थीं, लेकिन जब music director R D Burman ने उन्हें ये गाना खुद गाकर सुनाया तो उन्होंने इस गाने को काफ़ी अलग स्टाइल से गाया। और आर डी बर्मन जी का ये गाना सुनने के बाद आशा भोसले बोली कि फिल्म के अंदर इस गाने को आपसे बेहतर कोई नहीं गा सकता है।
इस वजह से इस गाने के अंदर हेलन के साथ ही साथ जलाल आगा को भी कास्ट किया गया था और इस गाने के अंदर आर डी बर्मन ने जलाल आगा के लिए ही अपनी आवाज़ दी थी। और जब फिल्म शोले थिएटर्स में रिलीज हुई तो लोगों के द्वारा और क्रिटिक्स के द्वारा इस फिल्म को स्टार्टिंग में पसंद नहीं किया गया था, क्योंकि फिल्म के अंदर उस टाइम के हिसाब से काफ़ी चेंज थे और ये क्रिटिक्स को उस टाइम पर पसंद नहीं आए थे। और मैक्सिमम क्रिटिक्स ने तो उस टाइम पर यह बोल दिया था कि ये फिल्म नहीं चल पाएगी और बुरी तरह से फ्लॉप हो जाएगी। और स्टार्टिंग में फिल्म शोले के अच्छा परफॉर्मेंस ना करने की वजह से फिल्म के मेकर्स ने तो यहाँ तक ये भी डिसाइड कर लिया था कि शायद फिल्म के लास्ट में amitabh bachchan की डेथ हो जाने की वजह से लोग इसको पसंद नहीं कर रहे हैं, इस वजह से फिल्म की एंड को वो दोबारा से शूट करेंगे जिसमें amitabh bachchan की डेथ नहीं होती है। लेकिन आगे लगभग एक या दो दिन के बाद ही लोगों के द्वारा इसको काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलने लगे थे और बहुत सारे लोग तो उस टाइम पर कई बार फिल्म को देखने के लिए थिएटर्स में बार बार आए जा रहे थे। और देखते ही देखते फिल्म शोले हिट से सुपर हिट, सुपर हिट से ब्लॉकबस्टर और ब्लॉकबस्टर से ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हो गई थी। और इस फिल्म ने पिछले सारे रिकॉर्ड उस टाइम पर तोड़ दिए थे। फिल्म शोले के बाद से गब्बर सिंह का किरदार इतना ज़्यादा पॉपुलर हुआ कि आगे चलकर गब्बर सिंह ने ब्रिटानिया कंपनी के एक बिस्किट का भी ऐड किया था। और उस टाइम पर वो इकलौते ऐसे विलन थे जिन्होंने उस टाइम पर किसी प्रोडक्ट के लिए एडवर्टाइजमेंट किया था। और ये फिल्म शोले की लोगों के बीच में उस टाइम पर एक पॉपुलैरिटी ही थी। और आगे चलकर फिल्म शोले के ऊपर इतने स्पूफ और मीम्स बने हैं कि इतने शायद बॉलीवुड के किसी फिल्म के लिए नहीं बने होंगे। और आगे चलकर सन उन्नीस सौ इक्यानवे में फिल्म शोले की एक कॉमेडी के तौर पर एक सी ग्रेड फिल्म रामगढ़ के शोले के नाम से भी बनाई गई थी, जिसके अंदर गब्बर के तौर पर रियल अमजद खान ने ही काम किया था। और आगे चलकर सन 2014 में इसको थ्री डी में भी रिलीज किया गया था। लेकिन उस टाइम पर इस फिल्म को थ्री डी में बनाने में जितना खर्चा हुआ था, ये फिल्म रिलीज के टाइम पर अपने पूरे खर्चे को कवर नहीं कर पाई थी। लेकिन फिल्म शोले आज इतने सालों बाद भी लोगों के दिलों के काफ़ी करीब है और आगे आने वाले कई सालों तक भी फिल्म शोले ऐसे ही लोगों के दिलों में बनी रहेगी। तो दोस्तों, ये तो बात हुई फिल्म शोले से जुड़े बहुत सारे unknown facts के बारे में। मैंने अपनी तरफ से काफ़ी कोशिश की है कि फिल्म शोले से जुड़े बहुत सारे फैक्ट्स मैं इसके पार्ट वन और पार्ट टू में कवर कर सकूं, लेकिन फिल्म से जुड़े अभी भी बहुत सारे फैक्ट्स ऐसे होंगे जो शायद मुझसे मिस हो गए होंगे। तो अगर आपको भी ऐसे कुछ फैक्ट्स पता हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिए। बाकी ये फिल्म तो आप सबको पसंद आई ही होगी और अगर ये दोनों ही पार्ट में आपको मेरी मेहनत पसंद आई हो तो इसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब ज़रूर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई मूवी से जुड़े बहुत सारे unknown facts और ऐसी ही रोचक बातों के साथ।